नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का Sameer Pathshala में। आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक अमेरिकन ऑथर Nathaniel Hawthorne की बायोग्राफी को। इस वीडियो में मैं आप लोगों को सारे के सारे exam points बताऊंगा, जो भी एग्जाम में इनकी बायोग्राफी से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो सारे के सारे क्वेश्चन मैं आप लोगों को कवर कराने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हम Nathaniel Hawthorne की बेसिक इन्फॉर्मेशन के साथ। Nathaniel Hawthorne का जो जन्म हुआ था वो 4 जुलाई 1804 को Salem नाम की जगह पर हुआ था। ये Salem अमेरिका के एक स्टेट Massachusetts में है। अब एक बात आप लोगों को खास ध्यान यहाँ पर ये रखनी है कि 4 जुलाई का दिन अमेरिका के लोगों के लिए वैसे भी खास होता है, क्योंकि 4 जुलाई को अमेरिका का इंडिपेंडेंस डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। तो इनका जन्म जो हुआ था वो इंडिपेंडेंस डे के दिन हुआ था, 4 जुलाई 1804 को। इनके पेरेंट्स की बात करते हैं तो इनके पेरेंट्स में से इनके फादर का नाम Nathaniel Hawthorne था। अब आप लोग यहाँ पर देखिएगा Nathaniel Hawthorne की स्पेलिंग को H A T H O R N E, ये जो स्पेलिंग है हमारे राइटर Nathaniel Hawthorne की नाम की स्पेलिंग से थोड़ी सी अलग है, क्योंकि Nathaniel Hawthorne ने अपने नाम में बाद में H A W T H O R N E ये इन्हें इन्होंने स्पेलिंग बना ली थी और नाम में अपने डब्ल्यू ऐड कर लिया था। इसकी खास वजह है, इसको कोई छोटी आप बात मत समझना, इसके पीछे की वजह जो है बहुत बड़ी है। आइए मैं आप लोगों को आगे इसकी वजह भी बताऊंगा, लेकिन अभी इनकी बेसिक इन्फॉर्मेशन को कवर कर लेते हैं। Nathaniel Hawthorne जो है, इनके पिता Nathaniel Hawthorne वे एक sea captain थे। sea captain का मतलब है कि किसी समुद्री जहाज के वो इंचार्ज थे। इसके अलावा East India Marine Society के मेंबर भी थे। Nathaniel Hawthorne के फादर की डेथ 1808 में हो गई थी, जब हमारे राइटर Nathaniel Hawthorne सिर्फ 4 सालों के थे। इनकी मदर का नाम Elizabeth Clark Hawthorne था। अब बात करते हैं इनके ऑक्यूपेशन की। ये नाइनटीन्थ सेंचुरी से बिलोंग करने वाले एक American novelist and short story writer थे। इसके अलावा अगर हम इनके वर्क्स की थीम की बात करें कि इनके वर्क्स में हमें किस तरह की थीम मिलती थी, तो ये history पर लिखना पसंद करते थे, morality पर लिखना पसंद करते थे, religion पे लिखना पसंद करते थे। देखो ये नॉवल तो लिखते ही थे, short stories भी लिखते थे। इसके अलावा इन्होंने एक बायोग्राफी को भी लिखा, और बायोग्राफी जिसके ऊपर लिखी थी वो थे इनके ही classmate Franklin Pierce. अब इनके classmate तो और भी रहे होंगे, इन्होंने Franklin Pierce को ही क्यों चुना, ये चीज मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा। Nathaniel Hawthorne ने 1842 में Sophia Peabody के साथ शादी कर ली। इस शादी से इन्हें 3 बच्चे हुए, इनका बेटा जूलियन और 2 बेटी रोज एंड यूना। इन बच्चों के नाम आपको जानना इसलिए जरूरी है कि क्योंकि ये यूना नाम का करेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे मैं आप लोगों को इसकी इंपॉर्टेंस को भी बताऊंगा।
आइए अब हम जान लेते हैं क्यों Nathaniel Hawthorne ने अपने नाम के अंदर डब्ल्यू ऐड कर लिया था। आप लोग नोटिस करें इनके सरनेम को, जो Nathaniel Hawthorne है उनके सरनेम में आप लोगों को डब्ल्यू देखने के लिए मिलेगा, लेकिन इनके जो एंसेस्टर हैं यानी कि इनके पूर्वज जो हैं उनके नाम में आप लोगों को ये डब्ल्यू देखने के लिए नहीं मिलेगा। बाद में इन्होंने यानी कि हमारे राइटर जो हैं Nathaniel Hawthorne, उन्होंने बाद में डब्ल्यू को ऐड किया था और ऐड करने की वजह ये थी कि ये कंसील करना चाहते थे, अपने आप को छुपाना चाहते थे ताकि इनके खानदान से इन्हें कोई मैच ना कर पाए, कोई जान ना पाए कि ये इस खानदान से बिलोंग करने वाले लोग हैं। ऐसा क्या हुआ था जिसकी वजह से इन्हें अपना सरनेम बदलने की जरूरत पड़ी थी? आइए मैं आपको बता देता हूं कि देखो ये जो बिलोंग करते थे ये एक अपर क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे, उसमें कुछ मजिस्ट्रेट थे, जजेस थे, सेलर थे, क्लर्जी मैन थे, तो ऐसे लोगों की फैमिली से बिलोंग करते थे। और सबसे खास बात, आपको दो नाम याद रखने ही होंगे, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला नाम है विलियम हॉथोर्न। विलियम हॉथोर्न जो हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इनकी फैमिली से बिलोंग करने वाले ये एक मजिस्ट्रेट थे। इसके अलावा एक जज जिनका नाम जॉन हॉथोर्न था। ठीक है जी, तो हमारे राइटर्स से ने नाम इनकी वजह से अलग किया था। क्यों भाई, इनकी वजह से क्यों नाम अलग किया था? आओ इसकी भी वजह जान लेते हैं। विलियम हैथोन और जॉन हैथोन की कोर्ट में सुनवाई चल रही थी। अब ये सुनवाई कोई सिंगल सुनवाई नहीं थी, ये एक सीरीज थी, सीरीज ऑफ हियरिंग थी। और इस सीरीज ऑफ हियरिंग को यानी सुनवाई को हम क्या बोलते हैं? द Salem विच ट्रायल्स के नाम से इसे हम जानते हैं। क्यों, ये किस तरह की सुनवाई थी? देखो ये सुनवाई थी विचक्राफ्ट की। विचक्राफ्ट मतलब काले जादू की ये सुनवाई थी। इस काले जादू की सुनवाई में लगभग 200 लोगों पर ये आरोप लगा था कि ये लोग काला जादू करते हैं। ये सुनवाई का समय जो था सोलह सौ बयानवे से लेकर सोलह सौ तिरानवे के आसपास का ये समय था जब ये सुनवाई चल रही थी। इन 200 लोगों में से 30 लोग यानी कि 30 लोग ऐसे थे जिन्हें गिल्टी फाउंड कर लिया गया था, है ना। अब इन 30 लोगों में से 19 लोग, 19 लोग ऐसे थे जिनको फांसी की सजा दे दी गई थी, जिसमें से 14 तो वुमेन थी यानी कि 14 तो औरतें थी और 5 आदमी थे। इसके अलावा गिल्स कोरी नाम का एक बंदा था जो टॉर्चर के दौरान ही मर गया था। 5 लोगों की डेथ जो हो गई थी वो जेल में हो गई थी। तो ये जो डिसीजन था इनकी फैमिली के द्वारा लिया गया विल, विलियम हैथोन के और जॉन हैथोन के द्वारा, उससे हमारे राइटर Nathaniel Hawthorne बिल्कुल खफा थे, उसको इस डिसीजन को ये गलत मानते थे। इसीलिए इन्होंने अपनी फैमिली से अपना नाम अलग करने के लिए अपने सरनेम में डब्ल्यू ऐड कर लिया था, ये वजह थी।
आगे बात करते हैं इनकी पढ़ाई की बात कर लेते हैं कि पढ़ाई में इनका कैसे इंटरेस्ट आया। नवंबर 10, 1813 को यानी कि 1813 को इनका एक एक्सीडेंट हुआ था जिसकी वजह से इनकी टांग में चोट लग गई थी और लगभग एक साल तक इन्हें बेड रेस्ट पर रहना पड़ा था। उसी बेड रेस्ट के दौरान इन्होंने क्या किया, इनको पढ़ने लिखने की आदत पड़ गई, इनको रीडिंग की आदत पड़ गई, तो इन्होंने डिसाइड किया कि मैं अपना करियर अब राइटिंग में ही बनाऊंगा। 1816 में इनकी फैमिली को कुछ समय के लिए किसानों के साथ बॉर्डर पे रहना पड़ा। अब आगे बात कर लेते हैं इनकी पढ़ाई की कि पढ़ाई इन्होंने किस कहाँ से की है, किस कॉलेज से की है। देखिए 1821 में इन्होंने एक कॉलेज को ज्वाइन किया जिसका नाम था बोर्डन कॉलेज। इस बोर्डन कॉलेज में इनके बहुत सारे फ्रेंड बने, जैसे कि Franklin Pierce बने, एच डब्ल्यू लॉन्गफेलो बने, होरेशियो ब्रिज बने। लेकिन सबसे खास फ्रेंड जो रहे इनके Franklin Pierce रहे। वो इन ये खास होने की वजह भी ये है कि जो Franklin Pierce हैं ये अमेरिका के फोर्टीन्थ प्रेसिडेंट भी बने थे और इनका शासन जो रहा था 1853 से लेकर 1857 तक था। अब हमारे राइटर Nathaniel Hawthorne ने बोर्डन कॉलेज से 1825 में अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया था और यहाँ से इनको कुछ इनके खास दोस्त भी मिल गए थे। अब बात करते हैं इनके राइटिंग करियर की। इन्होंने अपना राइटिंग करियर फैंसो नाम के एक नोवेल के साथ स्टार्ट किया था जो कि 1828 में पब्लिश किया गया था। ये जो वर्क आया था बाद में Nathaniel Hawthorne ने इसको दबाने की कोशिश की, लोगों को दिखाने की कोशिश नहीं की। इसकी वजह थी कि जब Nathaniel Hawthorne की राइटिंग स्किल्स मैच्योर हुई 1832 तक, तो इन्होंने कुछ जबरदस्त वर्क को लिखा और फैंसो को इन्होंने इसलिए दबाया क्योंकि ये जो फैंसो वर्क था इनके जो लेटेस्ट वर्क थे उनके स्टैंडर्ड के साथ मैच नहीं करता था। अब मैं आप लोगों को बता देता हूं कि इन्होंने कुछ खास वर्क और लिखे, उनका नाम देख लीजिए, the hollow of the three hills, my kinsman, major Molyneux, Roger Melville burial. ये सारे के सारे वर्क कुछ मैगजीन्स के अंदर, कुछ एनुअल्स के अंदर पब्लिश कराए गए थे। इसके अलावा ये एक मैगजीन के एडिटर भी रहे। 1836 से लेकर अठारह तक ये एक magazine, American magazine of useful and entertaining knowledge के एडिटर रहे। 1837 में इन्होंने एक कलेक्शन को लिखा जिसका नाम था ट्वाइस टोल्ड टेल्स। ये किस तरह का कलेक्शन था मैं आपको बता देता हूं कि इस कलेक्शन के अंदर जिसका नाम ट्वाइस टोल्ड टेल्स था, ट्वाइस टोल्ड नेम से ही आपको पता चलता है कि Nathaniel Hawthorne की जितनी भी प्रीवियसली पब्लिश्ड short story थी उनको इन्होंने कलेक्ट किया और कलेक्ट करने के बाद उन्हें एक बार फिर से पब्लिश करा दिया। 1841 में Nathaniel Hawthorne एक ब्रूक फार्म नाम की कम्युनिटी के, जो कि ट्रांसेंडेंटलिस्ट यूटोपियन कम्युनिटी थी, उसके मेंबर रहे। बाद में इन्होंने 1842 में अपनी शादी से पहले इस कम्युनिटी को छोड़ दिया था क्योंकि इन्होंने 9 जुलाई 1842 को Sophia Peabody के साथ शादी कर ली थी और ये शादी बोस्टन में हुई थी। ये शादी करने के बाद बोस्टन को छोड़कर ये द ओल्ड मैंस में जाकर सेटल हो गए। ये ओल्ड मैन मैंस Massachusetts में ही एक जगह है। इसके बाद यहाँ पर इन्होंने एक वर्क, एक शॉर्ट स्टोरी को लिखा जिसका नाम था Moses from an old manse. 1846 में इसको पब्लिश कराया गया। अब बात करते हैं Nathaniel Hawthorne के बच्चों की। देखो, मैंने आप लोगों को बताया था कि इनके तीन बच्चे थे, इनकी दो बेटी यूना एंड रोज और इनका एक बेटा जूलियन। सबसे खास करेक्टर जो है इनका यूना नाम का करेक्टर आपको देखने के लिए मिलेगा, इनकी बेटी का नाम, कि इन इन्होंने अपनी बेटी का नाम यूना ही क्यों रखा और कुछ क्यों नहीं रखा। तो इन्होंने ये नाम जो है एडमंड स्पेंसर के द फेरी क्वीन वर्क में आपको ये यूना नाम का करेक्टर मिलेगा, वहां से इन्होंने ये करेक्टर उठाया है और वहां से उठाकर अपनी बेटी का नाम रख दिया है। अब 1850 में इनका एक Nathaniel Hawthorne का एक मास्टरपीस आया जिसका नाम था द स्कारलेट लेटर्स। ये इनका मास्टरपीस कहा जाता है। 1850 में इसको पब्लिश कराया गया था और ये इतनी तेजी के साथ बिका कि 10 दिन में ही इसकी लगभग 2500 कॉपी 2500 कॉपी इसकी सेल हो गई। इसके बाद इनका एक और सक्सेसफुल वर्क आया जिसका नाम था the house of the seven gables. 1851 में इस वर्क को पब्लिश कराया गया था। इसके बाद अठारह एक इंपॉर्टेंट ईयर इनकी बायोग्राफी में काउंट की जा सकती है। उसकी वजह है कि अठारह में प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुए थे अमेरिका के अंदर, जिसमें इनका फ्रेंड Franklin Pierce इलेक्शन में उठे थे और उसको वो जीत भी गए थे और जीत कर अठारह में इनके फ्रेंड Franklin Pierce को अमेरिका का प्रेसिडेंट बना दिया गया था। और जब ये प्रेसिडेंट बने थे तो हमारे राइटर Nathaniel Hawthorne को भी एक पोस्ट मिली थी, उसका नाम था द यूनाइटेड स्टेट्स काउंसिल. इस पोस्ट पर Nathaniel Hawthorne अठारह तक रहे। इसके बाद इन्होंने ब्लाइथ डेल रोमांस नाम का एक वर्क अठारह में लिखा, टेंगलवुड टेल्स अठारह में इन्होंने एक वर्क लिखा। फिर उसके बाद ये इटली में घूमने के लिए चले गए और इटली में लगभग डेढ़ साल तक, वन एंड हाफ ईयर तक ये घूमते रहे। वहां पर इन्होंने एक वर्क को प्रोड्यूस किया, द मार्वल फोन। ये भी इनका एक इंपॉर्टेंट वर्क है। 1860 में इसको पब्लिश कराया गया था। फिर बात करते हैं अठारह की। अठारह में एक अपने ही देश की छोटी सी यात्रा पर ये अपने फ्रेंड विलियम डी टिकनोर के साथ गए, जहां पर ये वॉशिंगटन डीसी में रुके। वहां पर रुककर इन्हें इनकी मुलाकात अब्राहिम लिंकन और और भी कुछ इंपॉर्टेंट फिगर्स से हुई। इंपॉर्टेंट फिगर का मतलब है कुछ इंपॉर्टेंट पर्सन से हुई और इन्होंने अपनी इस विजिट को, अपनी इस मुलाकात को, जितने भी इंपॉर्टेंट पर्सन से इनकी मुलाकात हुई थी, अपने अठारह के एक essay chiefly about war matters के अंदर मेंशन किया है।
और इनों का एक इनकम्प्लीट वर्क डोलीवर रोमांस अठारह में आया था, लेकिन ये इनका इनकम्प्लीट वर्क था। अब बात कर लेते हैं कि ये किस तरह की टेक्निक को अपनी राइटिंग के अंदर इस्तेमाल करते थे। तो Nathaniel Hawthorne अपनी राइटिंग के अंदर Dark Romanticism का इस्तेमाल करते थे और इन्हीं ने अमेरिका के अंदर ये Dark Romanticism टेक्निक को डेवलप किया था। अगर आप लोगों को Dark Romanticism नहीं पता है तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आप लोगों को एक सेपरेट वीडियो में इसको समझा दूंगा। अब जो हमारे राइटर Nathaniel Hawthorne हैं, उनकी जो हेल्थ है वो लगातार गिरती ही जा रही थी, गिरती ही जा रही थी, लंबे समय से ये बीमार चलते ही जा रहे थे। मई 19 1864 यानी कि अठारह को 19 मई को एक टूर के दौरान, ये एक टूर पे थे अपने फ्रेंड Franklin Pierce के साथ ही, और न्यू हैम्पशायर में हमारे राइटर Nathaniel Hawthorne की अठारह में डेथ हो गई और इनको बरीड किया गया था स्लीप होलो सिमेट्री में, जो कि कॉनकोर्ड Massachusetts में है। अब इनकी डेथ के बाद लगभग दो सालों बाद इनके जो स्कूल के फ्रेंड थे जिनका नाम एच डब्ल्यू लॉन्ग फेलो था, उन्होंने एक पोएम को लिखा ताकि ये अपने फ्रेंड Nathaniel Hawthorne को क्या कर सकें, ट्रिब्यूट कर सकें, उनको श्रद्धांजलि दे सकें। और अठारह में एच डब्ल्यू लॉन्गफेलो ने अपने फ्रेंड Nathaniel Hawthorne को ट्रिब्यूट देने के लिए एक पोएम को लिखा, द बेल्स ऑफ लेन। इस पोएम को लिखकर उन्होंने ट्रिब्यूट दिया, श्रद्धांजलि दी। आई होप ये जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को दी है ये आपको समझ में आई है और आपको एग्जाम में हेल्प भी करेगी। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।